आप में से बहुत सारे लोग यहां अभी कॉलेज में होंगे। मैं 2011 में जब उनिवस्टी गया था तो क्या बहस हो रही थी। मैं बताता हूं क्या बहस हो रही थी। 10% विकास दर का बहस हो रहा था। बहस हो रहा था कि हम इस देश को प्रगती की पत पर आगे कैसे ले करके जाएंगे। कैसे नए रोजगार का स्रिजन होगा। किस तरीके से टेकनोलाजिकल एडवांसमेंट होगा। सरकें बनेंगी, चौरी होंगी, विकास होगा, लोगों को हक और अधिकार मिलेगा। हमारी ये बहस होती थी कि सिर्फ सहरों को एसमाट बना देने से देश नहीं एसमाट होगा। क्योंकि देश में सिर्फ शहर नहीं है, गाउं भी है। तो गाउं से जो विद्यार्थी जोला ले करके आता है पढ़ने के लिए, लखनाओ, बनारस, इलहाबाद, दिल्ली, पटना, ये जो विद्यार्थी गाउं से निकल करके आते हैं, किन परिस्थितियों में रहते हैं और किस उमीर से रहते हैं, एस बिस्थरस का छट होता है, एस बिस्थरस एक ऐसा कमाल चीज है कि एसी के अपोजिट काम करता है, गर्मी में खूब गरम होता है और ठंडा में खूब ठंडा होता है, जो इस बिस्थरस की छट के नीचे रहे होंगे उनको ये बात मालूम गर्मी में जब इस पिस्टस खूब गरम हो जाता है तब रोटी बेलने का मन नहीं करता है और आप में से कई सारे लोग ये सब्द सुने होंगे दीबीची, डालभाद चोखा क्यों खाते हैं डालभाद चोखा? क्योंकि रोटी बेलने की हिम्मत नहीं होती है पसीना निकलता है रोटी बेल करके, चोखा बना करके, खिकड़ी खा करके और साइकिल ले करके ये कोचिंग से वो कोचिंग, वो कोचिंग से वो कोचिंग इस उम्मीद में घूमते हैं कि सरकारी नौकरी मिलेगी बहाली आएगी, भरती होगी और जब सरकारी नौकरी मिलेगी, हम साब साब बोलते हैं लाग लपेट हमको बोलना नहीं आता है सरकारी नौकरी मिलेगी तो बिया होगा क्या रे बुत्रू, हाँ तो रहा है पिखे सरकारी नौकरी होगी, तो बिया होगा बायो डेटा जाएगा चवराई से बाबुजी बोलेंगे हमरा बगवा को रेलवे में नोक्री हो गया है सोचके देखिए रेलवे बचेगा ही नहीं तो नोक्री लीजेगा मंगल गरह पे कहां मिलेगा नोक्री यह सवाल है और इस सवाल को गुमराह करने के लिए कहा क्या जा रहा है हम उनको लाएंगे जो राम को लाएं है मेरा भूतिक टार्किक परस्ण है आप सब लोग लखनों के लोग है अवर का इलाका है अयोध्याँ है अयोध्या कहा जाता है प्रभुछ राम की नगरी मैं भी बिहार का रहने वालां नगर ने वाला हूं और मिठला के बारे में कहा जाता है कि वो माता जानकी की जन्न मुखुमी है मैं तो ये बात समझ में ही नहीं पा रहा हूं RSS बना 1925 में रामाइन हुआ त्रेता यूग में तो ये राम को कैसे लेकर गया हैं इनका इतिहास खराब है ये इतिहास नहीं पढ़े हैं ये इतिहास अगर पढ़े होते तो ये बात बोलने से पहले सो बार सोचे होते हम राम को लाएंगे कि राम हमको लाएंगे सोच के दिखिए कौन राम को लाएगा हम लाएंगे कि राम हमको लेकर के आएंगे ये राम को नहीं लाएंगे ये नाथू राम को लाएंगे इस बात को यार रख लेगा है नफरत से लोग ये इतिहास में भी पढ़े होंगे इतिहास में नहीं पढ धानमंत्री की तरह अगर आपको इंटाइर पॉलिटिकल साइंस करने का मोगा नहीं मिला है तो कम से कम टीवी पे सीरियल तो जरूर देखे होंगे। धी डी वन पे एक सीरियल आता था यूग नाम से हम त्रेता यूग की बात नहीं कर रहे हैं हम आज की बात कर रहे हैं उस यूग सीरियल में ये दिखाया जाता था कि अंग्रेज लोग साम को चाय पर चड़चा बुलाया है लोगों को अब कुछ काली टोपी पहन कर लोग वह सब्सक्राइब लोग हैं कि अक्सर लोगों के उपर स्याहिए ठेकते रहते हैं जिनकी शोच कानी वहीं स्याहिए पहुंचे हैं और कह रहे हैं कि वाईशराय साहब बहुत गरबर हो गया है यह गांधी जो है कि सब को इकठा कर लिया है रगुपति रागव राजा राम पतीट पावन सीता राम इस्वर अल्ला तेरो नाम सबको सन्मति दे भगवान कोई छूट ही नहीं रहा है सबका साथ सबका विकास एकदम हंडेड परसेंट गैरें सबसे बहतरीन चीज़ है धरम हो सकता है बोला जिस धरम का इस्तेमाल करके 1857 में जो प्रथम सुतंता संग्राम हुआ जिसमें सिपाहियों की एकताव स्थापित की गई थी उसी धरम का इस्तेमाल करके इन भार्तियों को आपस में लडाया जा सकता है और शूवर मैं हिस्री का बात बता रहा हूं और है किसी के दम के पास अगर यह तो मुझे चैलेंज करके दिखाए कि मैं गलत फैक्त बोल रहा हूं सूवर के मंस्त एक ही आदमी है सूवर के मंस्त मजडि़ों में फ्खेके गए गाय के मंस्त को मंदिरों में फिकवाया गया हिंदु मुसलमान को वापस में लडाया गया इसको कहते हैं divide and rule और यही जो divide and rule है वो divide and rule आज इस देश के अंदर ये diverge and rule के form में कर रहे हैं है divergeant क्या होता है कई बार कई बार अजो है वह पोजेटीव होता है Northille Kalid कि यह पте जा जा रहा हो तब यह धिया जाता है जो दिखता नहीं है जिसके बारे में लिखा नहीं रहता है divergen ahead और ये divergen क्या है divergen ये है कि जहां हम से reverse gear लग गया है देश कैसा बनाना चाहते हैं ये सवाल पीछे जूट गया है देश को हम बचाना चाहते हैं ये सवाल ज्यादा prominent होकर कि आज हमारे सामने आ गया है कहते हैं कहां तो तैथा चिरागा हर एक घर के लिए कहां चिराग मैस्सक नहीं शहर के लिए कहां तो हमारे देश में IT मार्केट बूम कर रहा था IT professionals दुनिया में जाकर के बरी बरी नौक्रियां ले रहे थे कौन सी नई कमपनी भारत में आ रही है इसकी चर्चा हो रही थी आप देख लिजिए कि कितने लोग यहां से जा रहे हैं लगातार जो बाहर की कमपनिया हैं वो अपने संस्थान को भारत में बंद कर रहे हैं और आपको सुनकर के आस्चर्च होगा इस बात को याद रखिएगा बिस्थापन के नाम पर नागरिक्ता के नाम पर देश के अ आस्चर होगा पिछले साल हों में आठा लाख लोगों ने भारति भारतियों ने भारत की नागरिकता छोड दी ये हमारे लिए चिलता का विश्य है जितना पैसा आज हमारे देश में नहीं आ रहा है जिसको इन्वेस्टमेंट कहा गया था उससे जादा पैसा जो हमारे देश से बाहर जा रहा है और आप दादा भाई नेरो जी का वो आर्टिकल पढ़िए पोवर्टी इन इंडिया और पोवर्टी इन इंडिया में जो मेजर आर्गुमेंट है वो क्या कह रहे है नेरो जी सहाब वो कह रहे हैं कि ये अंग्रेज आये हैं हमको आपस में लडाते हैं और देश की संपत्ती को लंदन पहुँचाते हैं ठीक वही काम कि ये अंग्रेजों के चापलूस आये हैं हमको आपस में लडाते हैं और देश की संपत्ती को अंबानी और अदानी के खजाने में पहुँचाते हैं आप अपने आप से प्रस्न पूछ करके हमको बताईए कि जब लाखों पद रिक्त हैं 38,000 पूस्ट प्रैमरी टीचर का दिक्त हैं अगानवारी का 20,000 पूस्ट रिक्त है कोई डिपार्ट मेंट रिषा नहीं है जहाँ पर live थिया नहीं है तो क्या नौजवानों को नौक्री नहीं दी जा सकती है नौजवानों को नहीं मिलेगी नौक्री आमित्ता का बेटा बनेगा BCCI का सेक्रेटरी, कह क्या रहे हैं, कि नई भाई, गुरूप D की नौकरी करने के लिए दो परिच्छा लेंगे, बहुत बढ़िया बात, BCCI का सेक्रेटरी बनने के लिए क्या को परिच्छा लिये थे, कहा चला गया मेरिज का लॉजिक, सरकार ने कहा है, कि हम लेटरल इंटरी करेंगे, लेटरल इंटरी मतलब समझते हैं क्या होता है, लेटरल इंटरी मतलब होता है, जिसे हम यहां से चल करके ऐसे आये मंच पर, लेटरल इंटरी का मतलब होता है, नहीं, ऐसे हम चल करके नहीं आएंगे, दुलहा दुलहान आजक उसे मंच पर अवतरीत होते हैं। उसी को कहते हैं लिटरल इंट्री। दुला दुलं सामने से चल करके नहीं आएगा। छत फट जाएगा। दिवार फट जाएगी। धरती फट जाएगा। उससे दुला दुलं निकलते हैं। लिट्रल इंट्री का मतलब यह होता है कि आपके जो डीम और एस्पी साहल है ना उनको परिक्षा देने का जरूरत नहीं है सरकार किसी भी इंसान का प्रोफेस्नल एसेस्मेंट करके किसी को भी एस्पी और डीम बना सकती है पूछिएगा अपने भाजपा के प्रियर दोस्तों को क्या यार क्या हाल है देश में लिट्रल इंट्री हो रहा है देश में पहले भी लिट्रल इंट्री हो रहा था जब BCCI का सेक्रेटरी बनने का मौका मिला तो तुम BCCI का सेक्रेटरी बने की जैसा अमिता बना अमिता का बेटा जैसा बना जड़ा सोच के बताना और कल को अगर SP-DM बनने में भी लेटरल इंट्री हो जाएगा तो आपको क्या लगता है कि हमारे और आपके घर के बच्चे SP और DM बनेंगे यही चोड़वा मंत्री साब का बाल बच्चा SP और DM बन करके बैठ जाएगा SP और DM बनने के लिए लेटरल इंट्री आज लाइन पर जारू मारने के लिए तीन को परिक्षा हाई रे मेरिट सोच के बताइए इसके बारे में कोई ऐसा एक जाम नहीं है जिसका बहाली टाइम पर पहले तो वेकंजी नहीं आएगे वेकंसी अगर आ गया तो जो है परिच्छा नहीं होगा समय पे परिच्छा अगर होने वाला है तो आप ट्रेन में लटक करके पता है किसी अपने यूरोपियन दोस्त को अगर वो फोटो दिखा देंगे न आई सीउ में चला जाएगा देखकर के आप जानते हैं कि उपर अव इलक्स्रिक तार होता है कोई अगर चल करके देखना चाहते हैं तो चलिए मैं दिखाता हूँ आपको गया में उपर इलक्स्रिक का तार विछा हुआ है ट्रेन के उपर बैट करके लोग यात्रा करता है अपनी आँख से जब हम देखें न तो थो कि निखे एककड़ वो सीट पर बिसबिस भो लोग रहता है और वो सीट पर बैचने का जुगार देखिएगा साइज में समान रखने वाला जगह होता है और जो ऊपर वाला समान रखने बान्द करके उसमें दूग आदमी लटका रहता है हम ऐसी जिन्दगी जीने के लिए बिवस हैं और वह इसे करके जब हम परिक्षा देने के लिए जाएंगे तो एक जामनेशन हॉल में पता चलता है कि प्रश्ण पत्र लीख हो गया है आप सोच करके देखिए ये दर्द नहीं है ये समस्या नहीं है ये समस्या नौकरी का सवाल जो हमने वादा नहीं किया था यहीं वादा किया था जुमलेवाज दो करोर नौकरी देने का वादा इनका था लोगों को नौकरियां नहीं मिल रही है रिक्तियां नहीं भड़ी जा उसमें किस तरीके से जो है बैमानी की जाती है और इंसान के साथ विद्यार्थियों के साथ भेर बक्री जैसा बरताव किया जाता है और जब मैं इस सवाल को बोलता हूं तो मू उठा करके हम को आके पुछेगा अच्छा तो पताई जरा राजस्थान में क्या हो रहा है यह हम जोर से बोलने से ना सच जो है वो जूट नहीं हो जाएगा हमारे हैं कहावत है चोर बोले जोर से जोर जोर से चिलाता है और जूट बोल करके इस देश के अंदर इतिहास की गलत जानकारी लोगों के सामने प्रस्तूत करता है इतिहास की गलत जानकारी लोगों के सामने क्यों प्रस्तूत करता है कि आप इतिहास में उल्जे रहेंगे आपका बर्तमान और भविस्थ दोनों बेच देगा यह हम लोग 2022 में खरे हैं ना याद है ना आदर निया सिरी सिरी 108 सिरी यह सोदा बेंद जी के पती माननिया मुदी जी का भाषन याद है ना क्या बुले थे 2022 में किसानों की आमदनी दुगोनी हो जाएगी सब लोग देखिए तो अपना अपना मुबाइल 2022 ही है ना हम लोग 2020 में तो नहीं है ना याद किजे ये वादा 2016 में पधान मंत्री ने देखिए लोगों से एक सपठ दिलाया था किसी को कहते हैं न देख तेरे संसार की आलत क्या हो गई भगवान कितना बदल गया इंसान सपठ दिलाये थे कसम छिलाया था हम लोग भी बच्पन में कसम खाते थे जूट नहीं बोलें इसके लिए हम खा करके जूट बोलते हैं इन्होंने प्लेज दिलवाया था 2016 में कि हम नया इंडिया बना देंगे और यह नया इंडिया क्या होगा इस नए इंडिया में जातिवाद नहीं होगा तो जाट संब्लन हमारा चाचा करने के लिए आया था जातिवाद नहीं है चुना हो रहा है ना जात के नाम पर संब्लन हो रहा है नहीं हो रहा है हम जो है जातिवाद मुक्त कर देंगे और क्या कर देंगे सामपदाइकता मुक्त कर देंगे अपने ही मुह से बोला था ना चलिए अपने ठीक है अपना दिमाज से नहीं बोला था तेली प्रोंटर्ट पर लिखा हुआ था पढ़ करके बोला होगा लेकिन बोला तो अपने ही मुह से था ना क्या बोले भाई समसान और कबरिस्तान यह सामपरदायकता फिरी है 80 और 20 यह सामपरदायकता फिरी है क्या कहे थे देश से गरीबी समाप्त कर देगे अभी कोरोना का समय बिता है न कौन लोग था एक एक हजार किलोमीटर लोग गए हैं पेदल चल करें और आपके इसी लखनव हाइवे से लोग गए हैं मैं कई NSY और इस कॉंग्रेस के लड़कों को जानता हूं जो उस वक्त चपल बाट रहे थे पानी बाट रहे थे कहां थी सरकार कहां चली गई थी सरकार और आज जो है धर्म के नाम पर लोगों के मुद्दे भटकाना चाहते हैं क्या कर रही थी गॉर्मेंट क्यों नहीं मिल रहा था लोगों को सिलेंडर क्यों नहीं मिले बेड छोड़ दीजिए हम तो जनता हैं अपने नेता को बेड नहीं दे पाया अपने मंत्री को बेड नहीं दे पाया यह हकीकत है कहते हैं कि मर जाने के बाद जब हमारे यहां मिर्द सरीर गुजरता है तो लोग उसको परनाम करते हैं एक संस्कृती है कि जब भी मिर्द सरीर गुजरेगा तो उसको परनाम करते हैं कि आत्मा को सांती मिले अंतिम हक है वो उस अंतिम हक से भी लोगों को छीन लिया गया संसान में जगे नहीं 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 यह हमने अपनी आखों से देखा है उस सवाल से बात ही नहीं कर रहे हैं क्या कह रहे हैं? बुल्डोजर चलेगा अबल तो मुझे इस बात से बड़ी दिक्कत है कोई इनसान अगर सन्यासी का वस्रधारन करके सन्यास के कर्म के साथ भोखा करता है वनों सिर्फ धर्म के परती बरकि समाज के परती भी बैमानी का काम कर रहा है जिन लोगों को लगता है कि ये धरम बचाएंगे तो मैं उनको कह देना चाहता हूँ ये धरम नहीं बचाएंगे ये अपना धंधा बचा रहे है इस बात को याद रखिएगा और इनका धंधा ये है कि आपका धंधा लूटेंगे और अपने देस के दोस्त के धंधे को बढ़ाएंगे मैं बार बार ये लोगों को कर रहा हूँ कि ये देस का नाम लेकर के दोस्तों का ख़जाना भर रहे हैं ये लराई बैचारिक है इस बात को समझ लीजिए हमारे लिए ये मेरी व्यक्तिगत समझ है और मैं समझता हूँ यहां बैचे जो आप तमाम लोग है उनको भी ये महसूस होता होगा बुनियादी तोर पर ये लराई बैचारिक है ये लराई बैचारिक इस रूप में है कि हम किस तरह का भारत चाहते हैं हम बेचने वाला भारत चाहते हैं कि बचाने वाला भारत चाहते हैं इस बात को आपको तै करना परेगा और जो बेचने वाले लोग हैं वही आज हमारी संस्कृति को धर्म को इतिहास को और हमारे समाज के समाजिक सद्भाव को बिगार रहे हैं आप लोगों की जानकारी के लिए बात बता देता हूं कि जिस मच का ये संत होने का दावा करते हैं उसका इतिहास क्या है नाच संप्रदाय के अंदर सगुन भक्ति नहीं होती है निर्गुन भक्ति होती है और निर्गुन भक्ति क्या होता है कि राम जो है वो साकार नहीं है निराकार है और हमको पढ़ाया गया है अगर मैंने गलत पर लिया तो मुझे बताईएगा कि इस देश की साहितिकी परंपरा में तुलसी के भी राम है तुलसी के भी राम है और तमाम वो जो साहितिक परंपरा है उसमें कवीर के भी राम है अब आप मुझे बताईए कि तुलसी के राम और कवीर के राम में क्या साहित्त में हम लोगों को सिखाया और पढ़ाया गया है मानो तो देव नहीं तो पत्थर भगवान जो है वो कनकन में विराजमान है इसलिए एक परंपरा कहता है कि साकार ब्रह्म होने की ज़रुरत नहीं है ब्रह्म निराकार होता है और दूसरी परंपरा कहती है कि हमारे मन में जो भक्ती होती है वही हम भगबान के प्रति आरोपित करते हैं इसलिए इश्वर जो हैं वो साकार भी हो सकते हैं नास संप्रदाय निराकार ब्रह्म को मानने वाला संप्रदाय है और उसके जो एक योगी हैं वो कहते हैं कि हम मंदिर बना रहे हैं वो जो पड़ंपड़ा है दर्शन की कोई दर्शन का विद्यार्थी अगर मैं गलत दर्शन बोल रहा हूं तो मेरे दर्शन को काट दे कहता है कि भगवान का निवास भक्त के मन में होता है भगवान का निवास इस ब्रमान के कनकन में होता है ये है भारतियता इस भारतियता में जहां हम आलोचना को स्विकार करते हैं कभीर एक साथ दो वाच लिखते हैं कभीर कहते हैं कंकर पाथर चारी के माजिद लियो बनाए तापर मुला बंग दे बेहरो हुए खुदाए उसी वक्त कभीर लिखते हैं कि पाथर पूजे हरी मिले तो मैं पूझू पहार ये हमारा इतिहास है ये हमारा धर्म है ये हमारी संस्कृती है आप बताईए कि इस इतिहात, धर्म और संस्कृति को आज कौन खंडित करने का प्रयास कर रहा है हम लोग जो कह रहे हैं कि इस देश के एक-एक बेरोजगार को आपको नौकरी देने परेगी इस देश की एक-एक महिला को आपको सुरक्षा देनी परेगी इस देश के एक-एक किसान को उसकी फसल का दाम देना परेगा इस देश के एक-एक मजदूर को उसको नियुमतम मजदूरी देनी परेगी यह देश हम सब का है यह देश जितना हेलिकॉप्टर को रूरने वाले लोगों का है यह देश उतना ही फुटपात पर बैच करके जूता सिलने वालों का है यह हमारा डिमांड है यह हमारी लडाई है इस लोकतांत्रिक प्रक्रिया को अगर हम आगे बढ़ाना चाहते हैं तो इस साजिस को हमको समझना परेगा कि आज किस तरीके से हमारे असली सवाल को गुमराह किया जाता है एक मित्र आये और उन्होंने हमको कहा तुमारा क्या है दोस्त हिंदू परिवार में पैदा लिये हो नाम कनहया है भाजपा की सरकार है तुमको कोई दिक्कत है हम बले सुनो दोस्त हमारे जैसे लोगों को दिक्कत सिर्फ अपनी तकलीफ से नहीं होती है हमारे जैसे लोगों को हमारे परोशी में क्या तकलीफ है परोश में क्या तकलीफ है उससे भी तकलीफ होती है हम उस संस्कृती में पैदा हुए हैं कि गाउं में किसी की भी मौत हो जाए हमारे घर में भी खाना नहीं बनता है जो मुर्दों की राजनिती करते हैं जो समसान और कबरिस्तान करते हैं जो अस्षी और बीस बोलते हैं जो इंसान को इंसान से बाटते हैं उनके खिलाफ हमारी लडाई है और इस बात को याद रखना कि जब गोडसे को गोली मारने का मौका मिला ना उन्होंने गांधी को चुना क्योंकि गांधी कहते थे इस्वर अल्ला तेरो नाम तब को तनमती देभगवान आज के समय में ये कठिन लडाई है ये तुमको भी समझना परेगा और ये हमको भी समझना परेगा क्या मेरा नाम कनहिया है मैं पेट्रोल पंपे जाऊं तो मुझे पेट्रोल पचास रूपई ये लिटर मिलेगा कोई सोच करके हमको बताए जो आज इस पूरे को पूरे चुनाओं में सबसे ज़्यादा सोर्द चुनाई दे रहा है वो उत्तर प्रदेश की जनता की कल्यान की बात नहीं है ये उत्तर प्रदेश के विकास की बात नहीं है उत्तर प्रदेश के अंदर जो विस्तापन का है उसकी चर्चा नहीं हो रही है विस्ट विद्यालियों में जो पद रिक्त हैं उसकी बात नहीं हो रही है संसाजमों को जो लगातार लोगों के हाथों से छीना जा रहा है उसकी बात नहीं हो रही है बात क्या हो रहा है कि विस्टर्न यूपी में जात भोट कहां जा रहा है सेंट्रल यूपी में नोन यादव भोट कहां जा रहा है, ब्राहमन इस बार क्या करेंगे, अरे महराज, कोरोना हुआ न अभी, कैसे हुआ, कैसे हुआ कोरोना, कौन जात को नहीं हुआ हमको बता दीजिये जराव, है कोई ऐसा जात, जिसको कोरोना नहीं हुआ हो, है कोई ऐसा धरम का लोग, जिसको कोरोना नहीं हुआ हो, आपको सचमुच लगता है क्या, कि देंगू का मच्छर आएगा, और पहले आपसे पूछेगा, what is your name, आप कहिएगा नीरज तो काट लेगा, और कहिएगा नदीम तो भाग जाएगा, सचमुच में आपको इस बात भ हवा है, वो हवा रहने लायक नहीं है, एक QI 400 के पार होता है, यह हमारी हकिकत है, हमारी हकिकत यह है, कि यहां से वहां जाने के लिए, कम्यूट करने के लिए, याता-याद के संसाधन नहीं बचे हैं, कभी ध्यान दिये हैं, कितना train cancel हो गया है नया रंग रोगन करके राजधानी को ही क्या बना दिया है उसने भारी पैसा लगता है हवाई जहाज के बरावर तेजस खेकने के लिए तेजस होना बहुत जरूरी है वही राजधानी ट्रेन नया नहीं बनाया गया है उसका नाम बदल दिया गया है अरे कोई रोक रहा है आपको बना लीजिए ना पचास को सहर और पचास को जो सतंता से ना नी भाजबा से जुड़े हुए हो उनके नाम सहर का नाम रख दीजिएगा और वहां सरक का नाम चापाकल का नाम ब्लिस्टीट लाइट का नाम इन्वस्टी का नाम अस्पताल का नाम सब उनके नाम पे रख दीजिएगा दिका जानते हैं क्या है जिनके पास इतिहाद ही नहीं है वो क्या रखेंगे किसका नाम बोला सुवास चंद्र बोस्त के साथ बहुत तकलीफ हुआ बोले ठीक बात बोले और उस तकलीफ के बाद वह सीधे जाकर के आरे से जोइन कर लिए थे नहीं आप सब भी अपनी जानकारी के लिए जान दीजिए बिला वजह का कॉंग्रेस के जो नेता हैं उन कॉंग्रेस के देखनी तब को ही आपस में लडाया जाता है अरे में आपको परिवार में बहसं नहीं होती है क्या हर वार जो बाबुजीं कहते हैं मॉन लेते हैं जुट मत बिलिए अभी 4 तारीक आएगा तो देहें बाबुजी का बात मनदीजेगा हर बात मनते हैं बाबुजी का में लड़ाई नहीं होती है मुद्दों पर बहस नहीं होता है किसी बात को किसी बात से काठ करके अगर आप देखेंगे तो अर्थ का अनर्थ हो जाएगा सुवास चंद्र बोस अगर भाजपा के विचारों से प्रेडित थे तो 1925 में रसे बन गया था तो कॉंग्रेस से निकल करके सुवास चंद्र बोस ने कौन सी पार्टी बनाई थी नेताजी की पार्टी का क्या नाम था फॉड़ड फॉडर्ट भाजप बंगाजँ कशनाव के सा vocês लड़ी कॉंग्रेस में साथ लड़ी न कुई कौन है भाई तीन में की तेर में तुम्हरा इतिहाद क्या है क्या किये हो देश के लिए पांच कराण्श कारे का नाम बताओ पांच करांश कारे का जो इस देश के लिए फासी पे चढ़े हों जो आरेसिस के मेंबर हों क्यों जूट बोल रहे हों इस जूट बोलने की सारी कोशिस के पीछे राज क्या है राज ये है तुम इत्यास में उल्जा करके बर्तमान के सवाल को गुम्राह कर देना चाहते हो इसलिए मैं बार-बार कह भूता हूँ जोटką स्थापित करने के लिए मैंनेद करने करनी परती है और सच को देखने के लिए टीवी दिखना जरूरी नहीं है तो सच को देखने के लिए टीवी देखने का जरूरत है अपने घर की माली हालत देख लो न पिता जी अगर नोकरी करते हैं माता जी अगर नोकरी करते हैं तो उनसे पूछो अच्छा पपा बताईए आपका पेंसन कौन बंद किया था रास्त के ये तीन धरोहर अचलाडवानी मुर्ली मनोगर उसी वक्त बंद हुआ था पेंसन अगर सरकारी नोकरी करते हैं तो ये सवाल पूछना सरकारी नोकरी नहीं करते हैं तो ये सवाल पूछना कि लेवर लॉग के हिसाब से आठ गंटा काम करना है आठ गंटा के बाद अगर एक मिनिट भी काम करेंगे तो दो मिनिट का पुछना मिलना चाहिए कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां मीनिमम वेज दिया जाता है तो मजदूरों का सुशन हो रहा है और जब वो बता दें तो उनसे पूछना पपा आप कहते हैं कि इतना बढ़िया है चलिए आप भी बता देजे इस देश का लेवर मिनिस्टर कौन है सरकार चला रहे हैं कि सरकस चला रहे हैं क्या कर रहे हैं यह और इनको क्या लगता है इनको लगता है कि उटको जो मन होगा वो यह देश न करेंगे ये देश को taken for granted ले लिए हैं तो इनको हम challenge करते हैं तुम्हारी हरकत अगर अंग्रेजों वाली होगी तो हमारी हरकत सिर्व रंतिकारियों वाली होगी इस बात को याद रखना कि अगर इस देश के भीतर देश की बुनियादी संस्कृति और लोगों के बुनियादी सवाल पर नहीं करेंगे लोग किसी नेता का इंसिजाद नहीं करेंगे मरता क्या न करता जी है मरता क्या ना करता distort कर रिवड़ेदादा पेte कर दिए बाती लोगों को अगर रिजल्ट नहीं आया भीपयार्थियों ने क्रौरों ट्विच्ट किया पता नहीं रेल मंतरी क्या कर रहे तब है एक तो यह अजब खेला चल रहा इस्मकार में और कानून का सवाल हो तो रेल मंतरी की बोलेगा रेल का सवाल हो तो भीत मंत्री बोलेगाबित का सवाल हो तो रक्षा भीत मंत्री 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 जी किसूपर डूपर कलाइमेख्त आया जब वह पंजाब गये उन्हों कहा कि अपने मुख मंत्री को धन्यवाद कहना में सुरक्षित लोट आया अब पता नहीं और सुरक्षा में क्या हुआ था उनके मज़ेदार बात ये है कि प्रधान मंत्री की सुरक्षा की जिम्मेवारी जिसकी है वो प्रेस कॉंफरेंस करने के लिए नहीं आया प्रेस प्रधान मंत्री की सुरक्षा पे जो है प्रेस कॉंफरेंस करने की क्या जरुत है देश में ग्री मंत्री नहीं है ग्री मंत्री क्या कर रहे थे ग्री मंत्री कहीं कोहली वाला बिदा बिवाद को सुझाने के लिए नहीं चल रहे कह थे या टेनी जी से मिलने के लिए आ गये सब्सक्राइब क्या हो रहा है क्यों नहीं सवाल पूछा जाता है अब आई भोली तो लगा कि विद्यार्थीयों को भी टूइच करके देखते हैं नहीं रेल मंतरी तो कम से कम कप्रा मंतरी है आगर के कुछ बोल देंगी रेल मंतरी नहीं आए जब विद्यार्थी मजबूर होकर के सरकों पे उतरे रेल वे ट्रैक पे उतर आए तब आनन फानन में रेल मंतरी आते हैं और रेल मंतरी कहते हैं कि रेल वे आपकी सं संपत्ती है इसका नुकसान मत कीजिए मैं भी हाथ जोड़ करके आप से यही कहता हूं वैस्पनव जनतों तहने कई यह पीर पढ़ाई जाने रहे अस्पनी वैस्पनव साहब कि रेलवे हमारी संपत्ती है इसको अपने दोस्तों के हाथ में मत बेचिए हैं हम भी आप से यही सिम्पल हिसाब है इंका सब्सक्राइब करन की सिम्पल हिसाब है इसलिए आप देखेंगे कि एक संस्थान को इन गिन करके बेचा जा रहा है इसी इस्थिती इसी में आज जो देश के छात रहें और नौजवान हैं उनके सामने एक बिकट परिस्थिती पैदा हुआ है और बिकट परिस्थिती क्या है उनको इतिहास की भी रख्षा करनी है उनको बरतमान भी बचाना है ताकि भविसुत रख्षित रह सके यह लड़ाई यह लड़ाई एक साथ हमारे पूरे अस्टित्त की लराई है इस बात को हमको समझ लेना होगा इसलिए चुनाव को इतना टेकेन फॉर गरांटेड मत लीजिये अभी आपको लगता है कि ऐसे ही भोट का अधिकार मिल गया है थोरा सा अगर इतिहास जाकर के देखेंगे न भोट का अधिका मिलना इतनी आसान बात नहीं थी मैं आपको बता दूं कि जब संभिधान सभा का गठन हुआ था अगर मैं गलस नहीं हूं सबको भोट देने का अधिकार नहीं मिला था और हमको धन्यवाद करना चाहिए उस संभिधान सभा को जिसमें 15 महिलाएं भी थी कि एक ऐसा संभिध संभिधान बना करके दिया जिस संभिधान की ताकत से हम यह कह सकते हैं परधान मंत्री का भोट भी एक होगा और परधान मंत्री के गेच के बाहर दरवानी करने वाला संत्री का भोट भी एक होगा यह देमोक्रासी की ताकत है इसको हमको समझना चाहिए भोट को टेकेन फर ग्रांटेर नहीं लीजिए ये न वाटसेप ग्रूप नहीं है कि जम्मन करेगा तब बना लीजिएगा जम्मन करेगा तब दिलिट कर दीजिएगा जम्मन करेगा तब किसी को ब्लॉग कर दीजिएगा जम्मन करेगा तब आप एकजिट हो लीजिएगा डिमोक्रिसी इतना आसान चीज नहीं है बड़ी मुश्किल से बड़ी लड़ाईयों से हम तमाम लोगों को भोट देने का अधिकार मिला है और भोट देने का वो बराबरी का अधिकार ही हमारे हाथ में वो ताकत है कि बड़ा बड़ा नेता जो पांच साल में आपके गली में नाली से पानी बहता है उसको देखने नहीं आता है लेकिन चुनाओ के वर्ट आईसे करके बड़ देदी जिएगा हेलिकॉप्टर जमीन पर इसलिए आता है क्योंकि आपके पैड के नीचे जो लोकतंत्र की जमीन है उतका ताकत ये संभिधान आपको देता है इसलिए जब आज इस देश में पांच राज्यों में चुना हो रहा है खास करके मैं उत्तर प्रदेश के नौजवानों से ये कहना चाहता हूं एक पत्रकार ने हमको पूछा यूपी में काबा हम कहते हैं कि ये मत पुछे ये पुछे कि यूपी कहाबा काबा नहीं कहाबा कहाबा इसलिए कि आप कोई भी इंडेक्स उठा करके देख लीजिए भूख का इंडेक्स चोरी का इंडेक्स बलातकार का इंडेक्स किसी भी अपराज का इंडेक्स बेरोजगारी का इंडेक्स कहां है उसको देख लीजिये कहां बाद हम कुछ नहीं कहना चाहते हैं आप देख लीजिये कि देश के सबसे बरे राज्यों में से एक जिसकी आबादी 25 करोड हो उस उस प्रदेश के नौजवानों का सवाल क्या होना चाहिए उस प्रदेश के क्या हो गया है उन तमाम उद्योग धंदों को जो अलग अलग छेतर में उत्तर प्रदेश का कोई न कोई ऐसा सहर पूरे देश में कोई ऐसा राज नहीं है जहां उत्तर प्रदेश के जितना सहर हो और कोई ऐसा सहर नहीं है जहां कि कोई न कोई चीज मशूर नहो अरे अलीग यह जो उत्तरप्रदेश की ताकत थी, इसको आज कहाँ पहुंचाया जा रहा है, इतिहास के गरे मुर्दे उखारने के लिए मैं यहां नहीं आया हूँ, बस मैं यह कह रहा हूँ, कि जो इतिहास में फैल हैं, जो अपने इतिहास को नहीं समझते हैं, वो आपके इतिहास को इसलिए सुन कर रहे हैं कि आप बर्तमान की समस्याओं को न समझ सके और आपका भविस्ट अंधकार में हो जाए इसलिए हम आपसे यागरह करना चाहते हैं कि आज जब चुना हो रहा है टीवी बंद कीजिए अपने जीवन से पूछिए कि आपके जीवन में सच मुछ में क आप उसामत मनिये तो इन जनरल ही हम टीवी बला को बोल रहे हैं एस्पेसली आपको नहीं बोल रहे हैं इन जनरल आप अपने लाइफ को देखिए कि आप जब पेट्रोल डीजल खरीदने के लिए जाते हैं तो आपको महंगाई असर करती एक नहीं करती हैं आप जब सबज पुछती है कब मिलेगी नौकरी कब होगा बियाह कब देखेंगे पुता-पुती का मूँ लोग ते वहार में फोन करना बन कर देता है पता ही नहीं है कि कब होगी बहाली यह आपके जीवन की सच्चाई है इसलिए कॉंग्रेस पार्टी ने जो बिधान तयार किया है यह लोगों के बुनियादी सवाल है रोजी रोटी कप्रा मकान सिच्छा स्वास सरक्ष बिजली पानी उसको केंदर में रख करके तयार किया गया है कि समाज खुबशूरत तभी होगा जब समाज में एक संतुलन होगा आप खुबशूरत कब लगते हैं आप सौम और आकरसक लगते हैं जो आपके चेहरे में एक बैलेंस लगता है आप मुझे बताईये कि मेरी कान जो है वो डेर फीछकी हो जाएं यह सफ्थ होने की निशानी नहीं है ना समाज में शन्तुलन हो और समाज में शन्तुलन के लिए जरूरी है कि जो समाज की आधी-आवादी और उस आधी आवादी को उसको हक मिलना चाहिए इसी जब प्रिंका जी ने ये नारा दिया लड़की हूं लड़ सकती हूं इसका मतलब ये है कि ये शुरुवात है एक कहीं हमने एक साइडी परी थी कि एक सहनी तूट कर पतवार बनती है एक सिंगारी दहट अंगार बनती है जो सदा रौंदी गई मिठी समझ कर मिठी वही एक दिन मिनार बनती है जब हमारे संबिधान सभा में 15 महलाएं थी जिन्होंने संबिधान को बनाने का काम किया जब हमारे देश में महला पधान मंतरी हुई राष्ट पती हुई तमाम च्चेतरों में जाकर के यहां तक कि जो हमारी आउफ होर्सेस हैं उसमें जाकर के महलाएं अपना योगदान दे रही हैं अपनी वीर्ता और अपनी छमता का परदसन कर रही है राजनिती में भी उनको अवसर मिलना चाहिए इस सवाल को हमने परमुखता से उठाया है कि एक तरफ अगर आप दो तीन लोगों को इस देश की संपत्ती लूट करके उसका खजाना मुटा करता रहेंगे तो इंबैलेंस हो जाएगा मान लिजे कि मेरा मूरी इतना बड़ा हो जाए तो हम गिर जाएंगे न मूरी भार हम चल नहीं पाएंगे इस धर्ती पे ग्रेविटेशन का रूल ये कहता है कि सरीर के डैमेंसन के हिसाब से अगर मूरी ज्यादा बड़ा हो जाए पलट के गिर जाएंगे जिस तरीके से उन्होंने देश के सरकारी संस्थानों को बेच करके अपने कुछ नीजी दोस्तों की मदद की है इसके देश में संकट गहराता जा रहा है मैं प्राइवेट सेक्टर का बिरोधी नहीं हूँ लेकिन मेरा ये कहना है कि प्राइवेट सेक्टर भी ठीक से तब काम करता है जब उसका चेकेन बैलेंस करने के लिए पब्लिक सेक्टर होता है और आपको मैं याद दिलाना चाहता हूँ बाई साहब नहीं लगेगा जुमला बना दिये न बिये सेनल आज कोई इस्तेमाल नहीं कर रहा है और आज जीयों की हालत क्या है पहले क्या होता था आजा आजा ले-ले फिडी में देदेते अब क्या हो रहा है तारे 700 रुपया किता गरीचाड हो रहा है और सासो 719 रुपया और 1500 से कम कमाने वाले कि इस देश के अंदर करोरों पडिवार की संख्यां बढ़ गई है GDP घट गया है, growth rate घट गया है, unemployment बढ़ गया है, महंगाई बढ़ गई है ये हमारा आपका सवाल है इसी सवाल को केंदर में रख करके जो भरती विधान हम लोगों ने जारी किया है उसका उद्देश ये है कि एक तो सरकारी संस्थानों में रिक्त पदों को भरा जाएगा दूसरा ये है कि इस देश के जो नौजवान हैं जिनके पास छमता है उनको भागीदारी दे करके उनका सर्वामजिम विकास का प्रियास किया जाएगा इसलिए मैं आप तमाम लोगों से भी अपील करना चाहता हूँ कि वो आएंगे तरह तरह की बातें बनाएंगे उनसे आप सिर्फ एक सवाल पूछिएगा एक बात बताईए अच्छा दिन कव आएगा पंद्रा लाग कव हमारे खाते में पहुंचाया जाएगा अगर इस सवाल का जवाब नहीं देते हैं तो आप मान दीजिएगा कि वो जूट बोल रहे हैं जूट नहीं खडीदना है सच के साथ खड़ा होना है क्योंकि सच की ताकत ये है कि इसको सावित करने की जवरत नहीं होती है इसको अस्थापित करने के लिए मेहनत की जवरत नहीं होती है सच होता है जूट जूट होता है अगर इसको आप आजमाना चाहते हैं तो आम के पेड़ के नीचे खड़ा हो करके पचास बार नीम नीम बोलिएगा दिखेगा आम नीम होता है एक नहीं होता है जैसे आम का फिर नीम नहीं हो सकता है न, वैसे ही गांधी की हत्या करने वाला कभी भी इस देश का वफादार नहीं हो सकता है, वैसे ही जो नफरत की बात करते हैं, हिंसा की बात कर सकते हैं, वो सब का साथ और सब का विकास नहीं कर सकते हैं, वैसे ही जो पडिवारवाद का नारा लगाते थे मौका मिला तो करी करी निंदा मंत्री साहव अपना दुन्लू बेटा को टिकर दिलवा दिए हाईरे पड़िवारवाद यह बैमानी हमको आँख के सामने दिखती है आप भी टीवी बंद करके दिखने लगिएगा ना यह बैमानी आपको भी दिखनी सुरू हो जाएगी क्योंकि हम जो बोल रहे हैं एक नेता की हैस्यत से नहीं आपका जीवन हम अभी तुरंत 2018 में हमने अपनी PhD पूरी की है डॉक् तंत्र में हर 5 साल में एक मौका आता है कि हम अपने मुद्वों पर सरकार को जुका सकें उनसे पूछ सकें कि यह सरकार बताओ हर साल 2 करोर नौकरी क्यों नहीं पैदा किया गया अगर नहीं किया गया तो इधर उधर की बात छोड़ो तुमको हमने नौकरी देने के लिए व साथ यह है कि तुमको अगली बार मौका नहीं देंगे तीस साल से जादा हो गए हैं कॉंग्रेस पार्टी को मौका नहीं मिला है मैं आप तमाम नौजवानों से आकाग्रह करता हूं एक बात को याद रखिएगा जिसके पैर में बिवाई नहीं फटती है उसको दर्द समझ याद एंकलाब जिंदावाद चात्रेक्टा जिंदावाद